नमस्कार क todavía नबंस्का नेपटलिस कीचिन माह हजरोर लाइ स्वागाँचा माँ आचा हजरोर को सामूँ फेरी और को रेसिपी पनाया रे देखाँचुंु lekाई अचाचे हजरोर ले यू फो अज़र को सामुग मैले आजा खजुरी बनायार देखाऊंचे तेसको लाग एक कप सुजी, एक कप गंगो को फिटो, दुई कप मैदा, अल्मन रा कोकोनट पाउडर, एक कप छिनी, 100 ग्राम जेती गिव अतवा बटर, 2 टीस्पून मिठा सोग, 1 टीस्पून सुख्नेवको दूलो, व्या दूद, दूद बाएक अरू सबय कुडा आरू लाई, यो बल मार राखी दीन्चु मैले आब, ये सबयलाई राखे दो, आनि मिक्स करी दीनू, तेसमा आब बटर लाई पनी, मिक्स करी दीनू, अब एत्तिको भाए पची, ये दूद, थुरे-थुरे मात्रामा दू धाले रा, मिक्स करी दीनू, तेरे पिठो गीलो पनी हुनू, दैना, रोटी पकावने बन्दा, डो अलिकती सारो उनू पडशा, अब एसलाई अब माले, 20 मिनेट्स दी, छोपे राखे दिनू, अब एनुस्त, ये साना साना डल्ला बनाए र, बुट्टा बनाउचु, माले, माले चे ग्वेटर यूज गरे कीचु, अजुर अब फोर्क, अथवा तिस्ते बना बुट्टा बनाउचु ने, बारा चा बनने, तिसमा आले र, बनाउचु पनी सकना हुन्चु, आफनो इच्या अनुसार सेप बनाउचु अला, माले चाहिए बिस्केट जस्तो सेप बनाउचु, यूच्या अफोट्टे को छ, यूच्या चाहिए क्रिप्सी होन्च, कहीं होते न, यूच्या अब सपयलाई बनाउचु, तिसकी खजुरी डिदने गरेरा तेल तातो बनाए पची मैले यूच्या बनाएको खजुरी अरुलाई, यूटा यूटा गरेरा अटने जती पैन मा आले दिन्चु, शाना शाना आगमा पकाऊनु अला, तेसले कर्द हैरी यूट्सी होन्च, ठिलो आगमा बनावने बाईरा चिटे ब्राउनुने र भिद्र न पाकने उना सक्छ, ते बड़ा इसलाई पल्टाई-पल्टाई कन ब्राउन नाउधा सम्मा पकाऊनु अला, एदी मेरो चानल लाई सब्सक्राइब कोई शकनू बयको छबने धन्यबाद, द्रग गन्नू बयको छईना बने, प्लीज सब्सक्राइब गन्नू अला, र बेल आइकन पनी थीची दिनू अला, तेसले कर्दा हैरी माईले इस्ते-इस्ते इर विशी फियरू लेरा आएको अच्छुरू अरूला लाई नोटिफिकेशन आवने छा, यह एनुस तो अबाँ अल्मोंड्रा, कोकोनट को बास्ना पनी आई राएको छा, एनुस यह अबाँ रेडी बायो, इसे गएड़ा अरू खजुरी अरू पनी छोड़ी जिन्चु पैन मा, लाई एनुस तो कती अच्छा नी पाके कुछा, इसलाए हावा नाजानी गरे रो इवडा कोंटेनर मा राखनो बाय बनी, आन लामो टाइम समा पनी रहना सक्छा, एदी ट्रावल करदा हैरी बाइड ट्रावल करदा हैरी पनी खाना सक्ना होंचा, यह चिते बिग्न बिग्री ने हुदा हैरी, अब यह बनावना पनी एकदम साजीलो खाना पनी मिठो, यह नुस्ता खजूरी चिया समा खाना सक्ना होंचा,